एक गाओं के कुछ लोग जुन्ड बना कर नहर में मचली मारने पहुचे थे तभी दो बेक्तियों का अचानक पैर फिसल गया और वह नहर के बीचो बीच गहरे पानी में पहुच गए जहां पर डूप कर उनकी मौत हो गई खबर उत्तर परदेश के स्राबस्ती जिले के थाना चेत्र मलीपूर के लश्मनपूर कोठी गाओं के रहने वाले दो यूवकों से जुड़ी हुई है लश्मनपूर कोठी गाउं के रहने वाले 35 वर्षिय ननकउ और 18 वर्ष के राजकुमार गाउं के कुछ लोगों के साथ मिलकर पास में बहरे इन नहर में मचली मारने के लिए गए हुए थे तभी अचानक मचली मारते समय ननकउ और राजकुमार का पैर फिसल गया और वा नहर में बहरे गहरे पानी के बीच और बीच पहुँच गये जिसके बाद दोनों गहरे पानी में डूबने लगे नहर के गहरे पानी में ननकव और राजकुमार को डूपते देख साथ में गए साथियों के द्वारा इन दोनों को बचाने का खूब प्रियास किया गया लेकिन दोनों की नहर के गहरे पानी में डूप कर धर्वनाक मौत हो गई जब ननकव और राजकुमार के परिवार को इस घटना की जानकारी मिली तो दोनों के परिवार में कोहराम मच गया परिवार के लोग किसी तरह से नहर के पास पहुचे जिसके बाद परिजनों की सूचना पर पुलिस वहां पहुची और पुलिस के द्वारा डूबे हुए द अच्छा कैसे क्या हुआ था कैसे किया हुआ ना दिया कैसे कब गए थे फबरे रहे रहें बाएंगे तर्फी ना घ्रम लागफ तर्फी ने पी फिर शुले था फासे पाज्वाद मेंट के बाद उन्य करत दो गों जाय कोई ता था साथ में अवसाथ 5-6 माद कोई तो तो आपको बता दे कि नहर में मचली मार ने गए मली पुर्थाना छेतर के लस्मनपूर कोठी गाउं के रहने वाले दो व्यक्त की नहर में डूप कर मौत हो गई जिसके बाद दो परिवार के लोगों में कोहराम मच गया स्रावस्ति जिले से न्यूज एडिट यूपी के लिए अभिसेख सोनी की रिपोर्ट